फिलाल मैं गुजरात के राजबावन से जुड़ गया हूँ और इस वक्ते अमारे साथ आचारिय देववर्थ तो महा महीम राज्येपाल हो गुजरात के वो अमारे साथ जुड़ेंगे अचार जी शादर परणाम आपको बहुत ही गंभीर चर्चा भी है आपके जिन्दगी की तक्दीर तश्वीर हालात जज़बाद सब चीज बदल जेंगी प्राक्रती खेती का आधार है भारितिय नसल की गाय साहिवार भार्पार का राठी गेर हर्यान वी अंगोर तिंगी पिरी भारतिय जो ओर नसल है आउस् गौशाला गुरुकुल कुरुक्षेतर में इसमें भारत की नंबर एक गौशाला है और हमने एक योजना बन जो किसान प्राक्रती खेती तरे हैं घर में देशी गाय पाले उसको सरकार 900 रुपया मासिक गाय के रख रखाओ के लिए देगी रहो हम दे रहें लग बग पौन समय 2,000,000ी गाय इस में किसान के खोते पर जाते हों कर fiance भावशालाि आप जेसे समाझ सीकार का जिन में इस देश के किसान के प्रति धर्ति मा के प्रति प्रियादि के प्रति पानी बचाने के लिए और पर प्रति जो भावशालाई यदी आप इस मिशन में जुडएंगे त और इसको आप सामने से देखेंगे तो ये भारत का नक्षा दिखाई देगा। ये एक अनुपम तरह की रचना है। और बहुत ही सार्थक चर्चा होगी, बहुत ही गंभीर चर्चा भी है। आपके जिन्दगी की तकदीर, तस्वीर, हालात, जज़बात, सब चीज बदल जेंगी। दर्ती, गव, सब खुशाल हों और उसका पूरा का पूरा सांटिफिक तरीके से, टेक्निकल तरीके से, एक विशलेशन हम आचारी जी से लेंगे। अचारी जी एक बार आप हमारे दर्शकों को राम राम सादर प्रणाम। सब दर्शकों को सादर प्रणाम और सब के लिए मेरी और से शुब कमना है। अचारी जी मैं देख रहा हूँ आपकी महनत जो है वो ताबड तोड है। लगातार आप 35 वर्सों से संगर्स कर रहे हैं। और इस कड़ी में उस संगर्स की यात्रा के बीच में एक गटना आपके साथ गटती है। और कहते हैं अवसकता अविश्कार की जननी होती है। और उस घटना के बाद आपने मुख्य लक्से ही प्राकर्ति क्रीशी प्राकर्ति खेती को बना लिया। दरसकों को आप जरूर बता हूँ की शित्रह का वो घटना करम था जिसके बाद आपके आपका लक्से ये बन चुका है। और इसके इसको यदि ना करें तो नुक्सान क्या है। और इसको यदि हम लागू करदें स्थापित कर पाए। तो प्राब क्या के है। बहुत अच्छा कर्म भाई गुरुकुल कुरुक्षेत्र में मैं 35 वरस्तक प्रधानाचारी रहा तो वहां देश के लगभग 15-166 पड़ते हैं 18-19 प्रांथ के तो गुरुकुल कुरुक्षेत्र का एक लगभग 201 का क्रशी फार्म है जिसमें मैं रासैनिक ही खेती करता था य जैसे आम लो करते हैं एक दिने घटना घटी हमारा एक क्रशी करमचारी खेतों में कीट नाशक का छिड़काव कर रहा था और वो बेहोश होके गिर पड़ा दूसरे करमचारी ने हमें सूचना दी तो हम दोड़े गए उसको लेके हॉस्पिटल में दाखिल किया दो तीन द आज के बाद जीवन तो उसका बच गया लेकिन मेरे मन में एक विचार आया कि इस करमचारी ने उसे कीट नाशक को ना खाया था ना पीया था केवल उसकी गंध मात्र से बेहोश हो गया मेरे पास पंदरा सो बच्चे आवास्य रूप से पढ़ते हैं उन छात्रों को मैं व हावी बच्चों के साथ बहुत बड़ा धोखा है और ये अपराद और पाप है मैं इस रासानी खेती को नहीं करूँगा करमु भाई मैं ततकाल क्रशी विज्ञान के इंदर कुरुक्षेत्र गयार वहां के मुखिया जो थे उस समय दॉक्टर हरियोम जी जिनको अब पदम श्री प्राक्रतिक खेती के वियान में मिला है उन दिनों वो हैड थे मैंने का डॉक साब इसका कोई मेरे को विकल्प बताओ रासाइनी खेती का तो उन्होंने कहा जी इसका विकल्प जैवी खेती और गैनिक फार्मिंग है तो मैंने वो स्वेंबी सीखी अपने करमचारी खेती वालों को भी सिखाई उसमें पक्के गड्डे बनाए जाते हैं उसमें गोबर डाला जाता उसमें जो केच्वार प्रियोग करते हैं भारत का नहीं विदेश से आयात किया जाता दो ढवण मेहिने में खाद बनाता है फिर उसको च्छांड़करते हैं वर्मी तो उसमें बड़ी महनत थी, लेकिन मैंने पांच एकड में इसको शुरू किया, पहले साल उसमें मेरे को कुछ नहीं मिला, सब कीट पतंग खागे, मैंने नहीं छोड़ा, दूसरे साल भी किया, तो पचास एक प्रतिशत मेरे को उसमें से उत्पादन मिला, तीसरे साल किया, तो लगबग 80 प्रतिशत मेरे को मिला, मेरी समझ में आई, कि मेरे पास तो गुरुकुल कुरुक्षेतर में लगबग 200 एकड जमीन है, जिस किसान के पास है ही 24 एकड जमीन, वो इस जैवी खेती को करेगा, तो उस बेचारे के घर का भरन पोशन कैसे हुआ, उस जैवी खेत में ना तो मेरी महनत कम हुई, ना मेरी लागत कमाई, ना मेरे को उत्पादन पूरा मिला, तो मैं दोबारा डॉक्टर हरियों जी पे गया, जी आपकी खेती को करते जैवी खेती को तीन साल होगे, और ये स्थिती है, तो डॉक्टर हरियों जी ने मेरे को कर्मु भाई, दो यूनिवर्सिटी के Liontist के विशलेषण दिये एक था Agriculture University हिसार का दूसरा था agriculture University लुधियाने का उसमें लिखा था जैवी कृशी क्या है उन्होंने लिखा कि भारत के खाधियान भंडार को भरने के लिए दो फसले मुख्य योगदान करती हैं गेहूर एक चाफ़ागा और इन दोनों फसलों की भरपूर उत्पादन यदि लेना है प्रती एकड तो एक एकड खेत में 60 किलो नाइटोजन की जूर्ट है अब 60 किलो नाइटोजन रासाइनी खेती में करना है तो बाजार में जाओ यूरिया डियेपी खरीदो डाल दो पू गोबर की एक टन गोबर की खाद में 2 किलो नाइटोजन है और हमने चाहिए 60 किलो तो इसका मतलब एक एकड में 300 किवंटल गोबर की खाद पड़ेगी तो 60 किलो नाइटोजन पूरा होगा यदि इतनी नहीं पड़ेगी तो 60 किलो नाइटोजन नहीं होगा तो उत्पादन भी पूरा नहीं आएगा एक बार अब मैंने विचार किया वह इतना बड़ा देश का भुखंड है क्या इतना पशु धन देश में बचा है कि जो एक एकड़ में 300 किवेंटल गोबर की खाद पड़ सके एक बार नंबर दो इतना गोबर की खाद के लिए 20-30 पशु चाहीं हिस जान एक एकड़ में बच्चे पालेगा तीश पशु पालेगा एविवारी थे फिर उसी रिपोर्ट में साइंटिस्ट ने लिखा कि यदि आप 300 किवेंटल गोबर की खाद नहीं डाल सकते तो इसकी जगए 1500 किवेंटल वर्मी कंपोस्ट भी उतना ही काम करेगा अब वर्म कैसा पड़ेगा दूसरी बात तीसरा जब इतनी गोबर की खाद हमको खेत में डालेंगे तो उसमें मिथेन गैस पैदा होती है जो कारवन डाई अकसाइड गैस से 22 गुना खतरनाक है ग्लोबल वर्मी के लिए इतना जब गोबर की खाद होगी तो उसमें खरपतवार इतनी पैदा होगी कि किसान सारा दिन खुर्पी लेकर निकालने पर लगा लेगा उसकी लेवर नहीं गट सकती इसमें उत्पादन भी नहीं मिलता मेहनत भी कम नहीं ये सब चीज देखके मैंने जैवी खेती को का ये कामियाब नहीं है इसी बीच में प्राकृति खेती से मेरा प पी कोण देता है जन्तु नाशक कोण डालता है गोबर की खाद कोण देता है पानी कोण देता कोई नहीं देता और जंगल में जितने पोधे फलदार हैं टाइम पर फल से लग जाते हैं और जंगल के किसी भी पेड के पत्ते को लो प्रियोग साला में ले जो टेस्ट कराओ उसमें एक भी पोशक तत्व की कमी नहीं है जब प्रकृति परमात्मा जंगल के पोधों को सब कुछ तत्व दे रहा तो मेरे खेत को क्यों नहीं देगा जो नियम जंगल में काम करे वही नियम हमारे खेत में काम करे इसका नाम प्राकृति खेती है प्राकरती खेती के बारे में अचार जी पहली बार आपको कहां से इसकी रिशर्च प्राप्त हुई और कैसे आज आप उसमें कितना बिलीव कर रहे हैं देखिए मैंने उसी समय पांच एकड में जो जैवी खेती की थी उससे अलग पांच एकड लिए मैं और उसमें मैंने प्राकरती खेती शुरू करनी की और प्राकरती खेती के मूल पांच सी धान थे पहला तो बीजामरित बनाके बीज को संसकारीत करना दूसरा खेत की जुताई करके बीज बोने से पहले उसमें घन जीवामरित डालना तीसरा जब भी पानी दें तो हर पानी के साथ जीवामरित देना और धर्ती को ढख करके रखना ये मा है जैसे हमारी माताएं वस्तर से अंग ढखती हैं धर्ती को यदि हम खुला छोड़ देते हैं तो धर्ती का जब 35 डिगरी ताफमान होता है तो उसका औरगेनिक कार्बन उड़ जाता है और धर्ती बंजर होना शुरू हो जाता है तो ऐसी स्थिती में जो खर्पतवार जो खेत के अवशेस हैं उन से धर्ती को ढख देना केवल उसको छोड़ देना जो पोधा है तो उससे वापसा का निर्मान होगा वापसा क्या है कि उसमें नमी 40 प्रतिशत हवा ऐसी स्थिती जो धर्ती में पैदा होती है तो सुक्षम जीवान उसमें काम करते हैं और केचवा उसमें काम करता है धर्ती का और्गेनिक कार्बन उसे बढ़ना अपने आप शुरू हो जाता है और पांचमा और अंतिम इसका सिध्धान्त है एक ही समय खेत में एक फसल नहीं लगाने अने एक तरह की फसल लगाओ मल्टी क्रोप जैसे हमारे पुराने बुजूरू करते थे वहीं पर भिंडी लग जाती थी वहीं पर तोरी थी वहीं पर करेला था वहीं पर सलजम थी वहीं पर क्या नाम मूली गाजर ऐसे लगा दी गेहूं के बीच में चना बीज दिया गन्ने की जुताई करते समय उसके ब बन करके एक दूसरे की मदद पोधा करता और धर्ती का और गयनिक कारबनी से बढ़ता है। इस समय कर्मु भाई मेरे पास बारा अग्री कल्चर साइन्टिस्ट हैं वरतमान में जो यूनिवर्सिटीज में वी सी भी हैं, प्रोफेसर भी हैं, साइन्टिस्ट हैं, उन्होंने पहले मेरा बहुत विरोध किया कि ये देश को भुखा मारेगा। लेकिन जब प्राकृति खेती के मूल सिधान देखेर उस पर रिसर्च किया। हाँ, माइक्रो बायलोजी के सीनियर साइन्टिस्ट इस समय डॉक्टर बलजीत सारन एग्री कल्चर यूनिवर्सिटी हिसार में कारियरत हैं, और जब उन्होंने इस पर रिसर्च किया, तो उनकी आँखें खुल गी तो बहुत बड़ा भी ग्यान है। जब कि अंग्रेजी गाए और फ्रीजन में वही सतर से अठटर लाग पाए। और जो गाए बे सहरा छोड़ दी सडकों पर किसानों ने, उन गायों का जब उन्होंने चेक किया, तो उसमें पात्सो करोड तक सुक्सम जीवानों पाए। क्योंकि वो दूद नहीं देती, तो उनकी शक्ती उनसी जीवानों को बढ़ाने में लगती है। और ये जीवानों क्या है, ये है धरती के लिए वरदान। अब हम क्या करते हैं कर्मों भाई। कि हम एक 200 लिटर का ड्राम लेने खाले। और उसने लगबग 80 लिटर पानी से भर लो। और जहां पशु बांते, वहां छाय में रखना, धूप में नहीं रखना उसको। ये देशी गोमाता 24 घंटे में लगबग 8-10 किलो गोवर देती है। और उसमें 1.5-2 किलो बेशन किसी भी डाल का ये वी किसान पैदा करता है। तो 1.5-2 किलो गुड़ीस में डालना है, ये वी किसान के खेत में पैदा उतार। एक मुठी मिटी बड़े पेड़ की, नीचे की, खेत की क्यों नहीं, क्योंकि वहां सब कुछ नश्ट कर दिया इस रासानी खेती में। तो अब इसको डंडे से 5 मिनट सवेरे, 5 मिनट शाम, घड़ी की सुई की तरह, चार दिन गोलना है। पांच में दिन एक एकड का कल्चर त्यार है। इसमें इसका विज्ञान क्या करमू भाई, ये मैं किसान भाईयों को बताना चाहते हूं। गाए के जब एक ग्राम गोबर में तिन सो करोड सुख्षम जीवान हूं हैं, तो दस किलो गोबर में कितने होंगे? तीस लाख करोड होगे वो, अब उनको खाने के लिए दाल का बेशन दे दिया प्रोटीन, वह पहलवान बनेंगे, तकड़े होंगे, स्वस्त बनेंगे, यानि कि अपनी दर्थी माता की जड़ स्कुर्टी है। तो दो बात, तीसरा जो गुड़ दिया न, वो उनकी संख्या को बढ़ाएंगे, मल्टिप्लाई करेंगे, और जो मिट्री डाली दो मिठी, उसमें भी सुक्षम जीवान हूं, वो जमन का काम करेंगे, कल्चर का, जैसे एक वेंटल दूद में 50 ग्राम दई डाल दो, सारा दूद ही बने जागा, ये काम होता इसमें, ये इतनी रिशर्च आपने जो की है, ये मेरे को तो लगता नहीं, एक दो दिन की मैने तापकी पूरी, आपने पूरी कपश्या करी है, आठ नो साल इस काम पे हो गए लगातार, तो इसमें क्या होगा कर्मो भाई, जब ये नाक सुक्षम जीवानों, उन में जाकर फिर जामन का काम होगा, और ये सुक्षम जीवानों असंख्या होगे, इनकी गिनती नहीं होगी, और जो सबसे बड़ी बात है, उल्ड राम में हर 20 मिनट में डबल होते हैं, अब जैसे 30 ला करोड थे, 20 मिनट पिछे 60 ला करोड हो जाए जाएंगे, असंख्या हो जाएंगे, इनकी गिनती नहीं कर सकता, आन गिनत, तो फिर क्या होगा इसमें, कि बतर घंटे के बीच बीच में इन खेत में डाल दो, पानी के साथ अपने आ पहल जागा, कोई मैनत की बात हैं, तो कर्मु भाई, इन सुक्षम जीवानों में, सेक जींग की, पोटास की, मेगनेसिम की, आइरेन की, कोपर की, यह कहां से होगा, अब यह सारा किसानों को कहते हैं, बार से खरीद कर डालो, अब उसका सारे जो कमाता हो, वो सारा ही इस दवाई में चला जाता है, इसकी पूरती कहां होगी, जैवी खेती का नाम लेके भ्रमित करते हैं, उसमें तो मेरे को कुछ पाया में, लेकिन प्राकरती खेती में सारे तत्मों की पूरती कैसे होगी, यह जो आकास है ना भगवान का, इसमें साड़े 78 प्रतिशत नाइट्रोजन है, बिजली कड़कती है, तो अजारों टन यूरी आकास में पैदा होता नाइट्र तो यह जो सुक्षम जीवान हुएग गव माता के पीट से देसी गाये माता के पीट से गई हैं शेह सेखड़ों तरह के सुक्षम जीवान हूँ और इनकी संख्या संख्या होगी, यह आंकास से नाइट्रोजन को खींषते हैं आपके तो परमात्माने किसान के लिए मानव के लिए एक वर्दान है वर्दान तो आकास से जब वो नाइट्रोजन खीच के रूसका भोजन बनाके पोदे की जड़को ये सुक्षम जिवानू देते हैं जो गोमाता के पेट से बढ़ाए एक बात दूसरी जो सबसे बड़ी बात मैं बताना चाता हूँ ये जो धर्ती माहना इश्वर पूर्ण उसकी रचना भी पूर्ण इसमें सारे पोशक तत्व हैं फासपोर जिंग पोटास आरन कोपर सब कुछ है लेकिन ये तत्व अपने आप पोधे का भोजन नहीं बनते ये जड़ पेट से निकले सुक्षम जीवानों ये उनको खते हैं तत्वों को खनीजों को और भोजन बना के पका के पोधे की जड़कों देते हैं बड़ा मोटा उदान किसान भाईयों के लिए सबके घर में रसोई है रसोई में बोजन बनाने का सारा सामान है उसमें दाल भी है सामान तो सारा है लेकिन बनाने वाला नहीं तो भोजन ही बनागा ठीक ठीक जानना ठीक ठीक बनना ठीक ठीक इंप्लिमेंट बिलकुल बस यही काम जो रसोई में मा बहन का काम है वही खेत में सुक्षम जीवानों का काम है पोधे का भोजन तो सारा धरती में है लेकिन उस को बना के पका के पोधे को देने का काम करता है के चुआ करता सुक्षम जीवानु जो देशी गौमाता के पेट से निकड़े हैं और वो मित्र की जो गौमाता जिसका बढ़ावा करती है उससे अपने आप पोधे के 16 प्रकार के पोशक्षत्व जो मिलने चाहिए वो पूरे कर देती, तो बाहर के यूरिया डिये पी की के जोुर्बेल करमू भाई एक और बात पूछों आपसे आप जब सड़कों पर गूंते हो पूर बना रखे हैं अजकल बड़े बड़े उन पे पीपल जाम गया बड़ जाम गया जो बताओ उसने यूरिया कौन दे है डिये पी वहां तो मिट्टी भी को नहीं पत्थर में जाम गया पेड़ को खुराक मिलती है सूरिय की दूप से खुराक मिलती है हवा से यह जो भ्रम पैदा करक्या धरती से तो पेड़ दो डेड़र दो परजेंट ले और आपका जैसा सुनने में जैसे आप जहां जहां विकारी रहत ह तो आपके बारे में सुनने वावी लाइट को बड़ा द्यान लगते थे जब गीजर की जरूरत नहीं तो काम चल रहा है तो उसको बंद रखना फुजूल में लाइट वह तो बंद रखना इस तरह की चीज़ें फिर यहां की हम बात करें तो यहां आपने जो पैंसन लाग दानमंत्री जी को भी हमने सुना है कि वह आपके बारे में बताते हैं इनकी प्राकरतिक खेती के मोडल ने इतने कई लाग करोड का हमारा मतलब बजट यहां बचत में ला दिया इस समय कर्मु भाई वाकई राजभवनों में बिजली सारा दिन जलती रहती है कोई ध्यान न एक साल में नो लाख रुपे की बिजली बचाई और यही काम गुजरात में करता हूं जरूरत है तो जलाता हूं नहीं तो मैं कोई उप्योग नहीं करता और ना करने देता है यह मेरा एक स्वभाव गुरु को लिए संसकार परंपरा से है दैनिक मैं यज़ करता हूं वहां से मेरा प्रेम बच्पन से था मेरे पिताजी गाए रखते थे घर में गौशाला गुरुकुल कुरुक्षेत्र में इसमें भारत की नंबर एक गौशाला है उसमें साहिवाल थारपार का राठी गेर हरियानवी लाल सिंदी इन गाए की नसलों पर मैं काम करता हूं मैंने दे कि दो ही साल में ने काम किया क्योंकि उन दिनों पहले दो साल में मैं गुरुकुल कुरुक्षेत्र में एक्सपेरिमेंट कर रहा था यह सफल भी है क्या नहीं जब मेरी प्राकृती खेती सफल हुई तो मैं इमाचल में गाउं में जाता खितों मैं किसानों के बीच में करेगा एक दिन पिता करेगा एक दिन बहु करेगी ऐसे बाठते थे तो मैंने जब प्रचार किया तो लगबग पच्शास हजार किसान मैंने प्राकृति खेती से जोड़ दी और बॉड बना दिया प्राकृति खेती का अब इस समय हिमाचल प्रदेश के पूरे प्रदेश में एक भी पंचयत ऐसी नहीं जहां प्राक्रती खेती नहीं है अब बड़े खुश हैं और बड़े प्रेम से करते हैं अब फिर मैं आया हिमाचल गुजरात में तो उसी भी मिशन को हमने चला है आदर्णिया प्र इरना इसके लिए बहुत अनुबहों में आई और हमारी प्रदेश सरकार ने मान्य मुख्य मंत्री कृशी मंत्री पूरा विभाग एक दम समर्पित होके लगा तो आज आपको खुशी होगी आज के दिन तक लगभग 10 लाख किसान गुजरात में प्राकरती खेती करना शु इसको सरकार 900 रुपया मासिक गाए के रख रखाओ के लिए देगी रहो हम दे रहे हैं लगबग पूने 2 लाख गाए इस समय किसान के खुटे पे जा चुकी और हम नसल सुधार की भी बात करते हैं भाई गाए की ब्रीड को बनाओ पशु वो बचेगा दुनिया में जो ला तो हमने नसल सुधार का भी काम शुरू किया और ये भी अविहान चलाया कि वह गाए पाल और प्राकृति खेती करो यहां जब भी प्रधानमंत्री जी भी आते होंगे क्योंकि गांधी नगर में हम है और राजबहान में प्रधानमंत्री जी आना जड़ना रहता होगा तो यहीं पर टैलते टैलते प्राकृति खेती के बारे में जब आ अपने बात रखी भी होगी पहले भी तो प्रधानमंत्री जी कितना सहमत है इस प्राकृति खेती के कुंसेंट्प्स का बिल्कुल क्लियर वीजन है वो कहते हैं मेरे देश के लोगों का स्वास्त बचना चाहि पूरी है धाई लाक करोड एक साल में पिछले वर्ष विदेश में दिया बदले में हमने यूरिया डियेपी ये खरीदा फिर किसान खरीदता है फिर धरती को हम जहरीला बनाते हैं वो साग सब्जी फल फ्रूट के द्वारा लोगों में जाता है कहीं कैंसर कहीं हार्ट प्रदान मंत्री जीत ने गंभीरता से कहते हैं कि हमने अपने भारत की प्राचिन उस विधा की ओर ही जाना पड़ेगा ग्लोबल वर्मिंग बहुत वड़ी चुनोती बन गई धरती बंजर हो गई पानी नहीं पीती और हमारे सुक्षम जीवानु मरगे केचवे मरगे पश पक्षी जीवजंतूं की प्रजातियान लूपत हो गई यदि हम प्रकृति से इतनी छेड़ चाड़ करेंगे तो प्रकृति भी विक्राल रूप धारन करके हमारे को अब देखलो जहां बारिस होती तो एक-एक पुटपानी गिरता है जहां नहीं होती महां काल पड़ रहा बहुत अच्छा अपने काहा कर्मू भाई इस समय देश और दुनिया की पहली प्राकृति की युनिवर्सी मान्य प्रदान मंत्री जी ने गुजरात में बनाई और उसने काम करना शुरू कर दिया हलोल पंच महल जीले में और उसमें हमारा यही मिशन रहेगा कि उसमें रि अग्री कल्चर युनिवर्सीटी हैं गुजरात में चारों में पिछले तीन साल से हमरी सर्चला रहे हैं और अब उन्होंने प्रजन्टेशन दी सब ने आशातीतला मिला लोगों में जो भ्रम है कि हम प्राकृति खेती करेंगे तो उत्पादन कम हो जाएगा जबकि हमारी दांतेवाड़ा में एग्री कल्चर युनिवर्सीटी है जिसमें मिश्टर चोहान वाई चांचलर उन्होंने गुजरात के राज भवन में भरी मीटिंग में जिसमें मुख्य मंत्री कृशी मंत्री में सब थे उन्होंने बताया कि हमने हल्दी लगाई रासायनिक में जितन कुलकुरुक्षेतर का वर्णन आपको करूँ हमारे सो एकर जमीन तो बंजर भूमी थी उसमें भी पिछले वर्स 32 की वंटल एवरेज धान का उत्पादन हुआ मेरे खेत में और जो रासायनिक खेती करते हैं उनका 15,000 उपे खर्चा था सो प्रतिशत पाणी प्रियोग करते थे उत्पादन 28 से 30 की वंटल हुआ मेरे में खर्चा 2000 हुआ पाणी 50 प्रतिशत लगा और उत्पादन 32 की वंटल हुआ तो यह जो धारना है कि इसमें उत्पादन कम होगा कर्मो भाई यह आपको जानकर बड़ा अश्रिय होगा अब देखिए यहां से इस प्रतिमा को आप देख रहे हैं तो यह भारत निर्माता सरदार वल्ला भाई पटेल की प्रतिमा है और इसको आप सामने से देखेंगे तो यह भारत का नक्षा दिखाई देगा यह एक अब देखिए पूरा भारत का नक्षा अगया अब यह पूरा भारत देश का नक्षा है इसको डिजाइन इस तरीके से करवा गया है हाँ नहीं इसमें बहुत ही स्पेशलिस्ट लोग हैं लप्चर इसको बोलते हैं अंग्रेजी में तो यह आकरती बनाना बहुत बड़ी द किया है अचार जी मैं उस तरफ मा की ममता का है जूम कर दे राउल हाँ जूम कर देजी अपने बच्चे के प्रती मा का कितना लगाओ सने प्यार है तो वो यह परमपरा बच्चों में मा के प्रती सने का भाव आजकल व्रिधाश्रम बढ़ देजा रहे हैं तो इस दिशा मे हमने भारती जीवन मुल्यों को माता पिता का सम्मान बढ़ों का सम्मान गुरु जुन का अधर आजकल दो सम्मान तो दूर जी सम्मान ठाग लेज़े सम्मान ठाले आचार जी मैंने आपकी बहुत सारी वीडियो देखिए फोटो यहां की आपके सोसल मीडिया एंडल पे द तो दिन्चरिया क्या रहती है रूटीन की अचार जी मैं सवेरे नियमित रूप से पांच बजे जागरन हो जाता है जी उसके बाद मैं योग करता हूं प्रणायम करता हूं सनान के बाद प्रती दिन हवन करता हूं उसके बाद हलपाहर के बाद अपना पठन पाठन और दि का यह जोत है हमारे संस्कृति का संदेश है कि हम अंधकार से प्रकाश क्यों रहें तो आप बहुत आगे उस चीज में नजरा तो आपकी दो लगबग बारतलाब अधिकारियों से एडिमिस्ट्रेशन से बाचीच चलती रहती है और आपकी बाचीच का नब्ब प्रतिशत हिसा प्राकरतिक रिशी खेती पर उता जिससे जमीन गाएं किसान सब बच रहता है और देखिए एक चीतर सामने देखेंगे आप प्राचीन भारत में पूजा पद्धती जो थी व और यहां हम देख रहे हैं महर्चीद आनंद सब्धावनदा इसके बारे में बता हो जाने पिछले पंदरा अगस्त को जब हमारा एट होम होता है तो उस दिन इसका विदिवत उद्गाटन किया गया ये बहुत बड़ा एक हजार लोगों के बैठने की सिती इसमें बनती है एक हजार विखती एक समय पे बैठ सकते हैं ऐसा सबागार शायद पूरे देश के किसी भी राजभवन में नहीं होगा और इसमें पूरे वर्ष बर किसानों के महिलाओं के समाद के अलग-अलग प्रांतों के कारिकरम निरंतर चलते रहते हैं और इसका नाम इसलिए महरिश और उन्होंने समाद सुधार के एक शेतर में प्राचिन वेदों की पुनर सापना के लिए अद्भुत ये बना है और ये कोई तीन की छत नहीं है पूरा का पूरा ये आर सी सी का है वो महरिशी रयान सरस्वती का चीतर है उनके प्रांशी शे थे शाम जी कृष्ण वर्मा जो क्रांती कारियों के बहुत बड़े प्रणाशों थे क्रांती गुरू शाम जी कृष्ण वर्मा इनके वो अस्थियां इनकी जहां इनकी मृत्यू हुई थी जैनेवा में इनोंने एक बैंक में रख दी थी और ये लिखा था यदि कोई भारत वन सी मेरे प्रती राष्ट्र की सेवा के लिए शद्धा रखता हो तो मेरी अंतिम इच्छा की मेरी अस्थी मेरी मात्री भूमी भारत की धर्ती पर विशर्जित की जाएं किसी ने इसका द्यान नहीं किया श्री नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधान मंत्री जी समय ग्रह मंत्री थे उन्होंने भाव पड़े वहां की सरकार से संबंद स्थापित किया और अस्थियां लेके आए और पूरे गुजरात में कई दिनों तक अस्थी का पूरा उत्स मनाते हुए लोगों के बीच में ले जाते हैं यात्रा निकाली यह सुनने में आ था कि जो स्विस बैंक था उसको यह कहा था मेरी सारे संपत्ति ले ले लेकिन मेरे मरने उपरां तो मेरी अस्थिया मेरे देश में यह यह बिलकुल बोला गया विसरजित करने की और फिर उनका इनका जो पैत्रीक स्थान है वहां पर उन्होंने बहुत बड़ा भव्यस्मारक बना तीस चाली से कड़ में जहां स्वामी दयानंद के उनके संबाद यजशाला बनी हुई है मैं दो बार उसको देखे आया हूँ अद भूत स्मारक बना जिसमें लाकों लोग प्रेना लेते हैं यह धंका कारिक्तरम बह होती भूवे और एक किसम से जब नाम आएगा तो महर्शी दयानंद सभा मंडप आचार जी आपने यहां का जहां आना यहां के लोगों के लिए सार्थक हो गया आचार जी वैसे करम भूमी तो आपका पूरा देश है पूरे देश में आपकी गतिवीदिया चलती है जनम भ किसानों को इस मुहीम से जोडने के लिए उनको आउगत कराने के लिए कोई मैसेज करने करना चाहेंगा जरूर करूंगा करमों भाई आप जैसे समाज से भी पत्रकार जिन में इस देश के किसान के प्रती धरती मा के प्रती प्रियावन के प्रती पानी बचाने के लिए गो भी नहीं जिस से भगवान की ये जो रचना प्रकृतिस का सब कुछ बचेगा कर्मु भाई अंतमे मैं किसान भाईयों को निवेदन करता हूं ये विज्ञान है इस समय जो यूरिया डीएपी किसान खेत में छिड़कता है तो इसमें नाइट्रोजन है और ये नाइट्रोजन जब ऑक्सिजन के संपर्ख में आता तो नाइट्रोज ऑक्साइड नाम की तीसरी गैस पैदा होती है जो कार बन राई आक्साइड गैस से 312 गुनी खतरनाक है परियावन के लिए तो मेरा किसान बिना जानकारी की है सब को इसकी जानकारी होनी चाहिए सरकारों को भी साइं खेती से ग्लोबल वर्मिंग को बढ़ाने में कितना बड़ा योगदान करे करोड़ों लाखों टन यूरिया रोजधरती पर पड़ता है उससे कितना नाइट्रस ऑक्साइड पैदा होता है गोवर की खाद से कितना मिथेन पैदा होता है हमारी इस पद्दती में गोवर की जहां उसमें 300 क्वेंटल जैविक में लगती हमारे में 10 से 20 किलो लगती है जैसे कावती जैसे में शिकारी आएगा जाल बिछाएगा दाना डालेगा फसना मत कहते भी गए फस्ते भी गए बहुत सारे किसानों को पता भी है इस बात हम जहर की खेती कर रहे हैं हम जहर खिला चार और प्रचार सरकारें करें scientist में विचार जाए वो इस पर रिसर्च करें और हमारे कृशी विज्ञान के अंदरों पर प्राकृति खेती की ट्रेनिंग हो अलग से प्राकृति की ट्रेनिंग हो अब किसान को university द्वारा यूरिया डियेपी जन तु ना सके प्रियोग की ट्रेनिंग देनी चाहिए क्योंकि इसके दुष्क परिणाम बहुत आगे तब जागो तभी सवेरा यह यह अब समय की मांगए मार पिछह पुकार को नहीं कि फिर उस वक्त-वक्त मांगा जब वक्त तंग आया जब समा बुझ गई तो मैं फिल में रंग चाहिए तो आचारि जी गुजरात के महा महीम राज्यपाल आचारे देववर्त बहुत कुछ है बताने के लिए लंबी वीडियो बहुत कुछ है लेकिन कहते ना चावल बन रहे हो और उसमें से एक दाना निकाल गे पता चल जाता पूरी खिच्डी के चावल बन चुगे तो यह आचार जी ने है यह आने वाड़े सो वर सो तक की इतियास लिख देगी यह चीज यह प्राकरति खेती के मादम से अपने गव माता को दर्ती माता को परियावन को बचा लिया तो सब से बड़ा पुन्य करम हो जगा आचार जी हम आपके साथ है इस लड़ाई शंगर साब का और हम आपके स मुझे बड़ी खुशी होगी हम सब मिलेंगे तब लोगों का कल्यान होगा सब का इसी में भला हो अपने अमें अपना कीमती समय दिया इसके लिए मैं रियान विम बोलूंगा तोड़ा जी दिल की राहित है दिल का चोवामत है गठड़ी बहुते बरक है जोड़े ठोक है देर सारा धन्यवाद करता हूं आप इतनी दूर से चल के आए और स्पेशल आप में इसतनी बड़ी ऑढावनाक मेरी धर्ती बचे गुमाता बचे किसान बचे परियावन बचे पानी बचे लोगों का स्वास्त बचे और देश का धन बचे यह सोच जो आप लेके हर्याना स से चलके राजभवन तक आए आपका मैं अविनंदन स्वागत और धन्यवाद करता हूं धन्यवाद करता हूं